जय हिंद। मेरा नाम है राहुल सोनी और बच्चे मेरे को प्यार से सोनी सर सोनी सर बुलाते हैं। आज के सेशन में पिछली क्लास में जैसा कि मैंने बताया था आपसे, फैक्टर्स पर चर्चा हो रही थी। एक टाइप का फैक्टर्स हो गया था, नंबर ऑफ प्राइम FACTOR, वहीं से कंटिन्यू कर रहे हैं आज वाले सेशन को। ठीक है, आज के सेशन में बाकी के चार टाइप जो हैं देखते हैं उनमें से कितने टाइप समाप्त हो पाते हैं। हेडिंग आप लोग लगा लेंगे टाइप सेकंड। ठीक है, और फिलहाल क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैथ्स की जो मेरी क्लास है ये डेली आपको मिल जाती है ठीक रात्रि के नौ बजे। कितने बजे? रात्रि के ठीक नौ बजे। और इस वाले EXAM COACH यूट्यूब चैनल पर आप अगर टीचिंग सेगमेंट से रिलेटेड किसी भी वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं like TET, CTET, super TET, तो आपको सिर्फ प्ले लिस्ट में जाना है, सिस्टमेटिक सारे सब्जेक्ट की क्लासेस आपको मिल जाएंगी और सिस्टमेटिक मिलेंगी, मतलब जहां से आप उस सब्जेक्ट की शुरुआत करना चाहते हैं वहां से, समझ रहे हैं। मैथ्स की शुरुआत मैंने करी है नंबर सिस्टम से, ऐसे ही संस्कृत की शुरुआत वर्णमाला से हुई है, ऐसे ही पॉलिटी की शुरुआत हो गई है बिल्कुल बेसिक तरीके से, ऐसे ही रीजनिंग की शुरुआत हो चुकी है, ऐसे ही आपको इंग्लिश, ऐसे ही आपको सीडीपी, ऐसे ही आपको ईवीएस, साइंस, हर एक सब्जेक्ट आपको सिस्टमेटिक मिलेगा, क्लास वन से सिस्टमेटिक मिलेगा। ठीक है, तो आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारे नोट्स, पीडीएफ और एसटी आप सबके लिए स्टार्ट हो चुके हैं, लगभग बन भी चुके हैं। अगर आप उसको चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है टेलीग्राम चैनल का। टेलीग्राम चैनल को जरूर फॉलो करिए, ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम EXAM COACH को। ठीक है, ताकि आपके पास में सारी चीजें, जो भी मटेरियल आपको चाहिए आपके सिलेक्शन से रिलेटेड, वो सारा मटेरियल आपके पास पहुंच जाए। चलिए भाई शुरू करते हैं क्लास को। लास्ट वाली क्लास में आपने नंबर ऑफ प्राइम FACTOR पढ़ा था और अब हेडिंग लगा लो, टाइप सेकंड पर चर्चा होने जा रही है। टाइप सेकंड क्या कहता है हमारा? टाइप सेकंड ये कहता है कि आप यहां पर नंबर ऑफ टोटल FACTOR बताओगे, गुणनखंडों की कुल संख्या को बताओगे। अच्छा, गुणनखंडों की कुल संख्या क्या होती है जरा ये देखते हैं। टोटल नंबर ऑफ FACTOR, गुणनखंडों की कुल संख्या, गुणनखंडों की कुल संख्या, ये हेडिंग लगा लेना। और एग्जाम्पल के लिए मैंने आपसे पूछना है, एक लास्ट ईयर 2019 का सवाल है, सौ के समभाजकों की संख्या बताइए। सौ के समभाजकों की संख्या बताइए, गुणनखंड नहीं पूछा गया था। आपको पता है कि गुणनखंड के तीन नाम होते हैं, हिंदी में इसको भाजक कहते हैं, अपवर्तक भी कहते हैं और गुणनखंड भी कहते हैं। तो जो गुणनखंड वर्ड है FACTOR, ये ज्यादातर यूज करता है सेंट्रल गवर्नमेंट्स के एग्जाम, ठीक है, और जो भाजक है वो ज्यादातर यूज करते हैं स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम।
ठीक है, तो भाजक जब लिख के आएगा ना, अगर आप प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो, कहीं लिख के आ जाए भाजकों की संख्या बताए, तो आप समझ जाना कि किसी स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम का पूछा गया सवाल होगा। ठीक है, फिर चाहे वो TET हो, समझ में आ रहा, चाहे वो TET हो, चाहे वो शिक्षक भर्ती परीक्षा स्टेट गवर्नमेंट की हो, लेखपाल हो, दरोगा हो, सिपाही हो, लेकिन अगर आप वही चीज़ पढ़ेंगे एसएससी में, बैंक में, रेलवे में, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा आयोजित एग्जाम होते हैं, ज़्यादातर लिखा रहता है FACTOR. समझना है, चीज़ें हैं सेम। गुणनखंड या FACTOR क्या होता है मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, आप भी थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा। एग्जाम्पल के रूप में नंबर उठाते हैं सौ, और अगर ये पूछा जाता है कि सौ के गुणनखंडों की कुल संख्या बताइए, याद रखिएगा हंड्रेड के गुणनखंडों की कुल संख्या बताइए, पूरा सवाल हो गया। तो सौ को जो जो नंबर काटेगा, पहले मैं आपको बता रहा हूं होम्योपैथिक इलाज, ठीक है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा जुगाड़ क्या है, अंग्रेजी इलाज क्या है। होम्योपैथिक मतलब आप समझते हैं ना, मेरी क्लास में अगर आप बने रहते हैं लगातार तो आपको पता चल जाता है होम्योपैथिक का मतलब क्या है। सौ को जो जो नंबर डिवाइड करेगा हर वो नंबर सौ का क्या कहलाएगा, गुणनखंड, क्योंकि गुणनखंड वो नंबर है जो दी गई संख्या को काटे। हंड्रेड डिविजिबल किससे है, एक से। आप ऐसे करना तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा, जैसे सौ एक से कटा तो अगर सौ एक से डिवाइड होगा ना, दैट टाइम हंड्रेड डिवाइड होगा वन हंड्रेड से भी, क्योंकि वन इंटू वन हंड्रेड होता है वन हंड्रेड, ठीक है भाई। सौ को आप लिख सकते हो दो, दो से कटेगा कि नहीं कटेगा, दो से डिवाइड हो जाए, कितनी बार में डिवाइड है, यहाँ पर नंबर लिख दो टू इंटू फिफ्टी। अब यहाँ पर आपने देखा कि दो FACTOR और मिले, दो भी पचास भी, क्योंकि दो से भी कट जाएगा, पचास से भी कट जाएगा। ये जो सौ है ये चार से भी कट जाना है, पच्चीस से भी कट जाएगा, पच्चीस चौके सौ, सौ कट जाएगा पांच से और बीस से भी। हंड्रेड डिवाइड किससे है, हंड्रेड डिवाइड है दस से भी, पांच के बाद छः सात आठ नौ से नहीं होगा, दस से होगा, और दस में कितनी बार से होगा, दस बार से। तो जब यहां पर नंबर रिपीट करने लगे ना, बस उसी समय रुकना है आपको कि मान लिया पूरा FACTOR हो गया। अब अगर पूरे FACTOR ये हो जाते हैं और हमको गिनना है कि आखिर कितने गुणनखंड हैं, तो किसी एक नंबर को आपको दो बार नहीं गिनना है, इसलिए यहां से एक नंबर को देंगे हम हटा। अब देखते हैं कि हमारे पास जो आंसर आना चाहिए था वो आया कितना। देखो हमें देखना है कि अगर टोटल FACTOR अर्थात कुल गुणनखंड, कुल FACTOR कितने आए जरा गिन के देखो बाबू। कुल फैक्टर्स की जो संख्या आई एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, लेकिन दस को दो बार गिनेंगे क्यों, क्योंकि FACTOR तो एक ही बार में गिना जाता है, इसलिए दो चार छः आठ और एक ये मिला करके कितने, नौ। टोटल नंबर ऑफ FACTOR कितने आ गए, नौ। अगर हम कहते यहीं पर इतने से आपने जितना मैटर देखा उतने से देख के बताइए जरा total even factor, total number of even factor, कुल समगुणनखंड कितने हैं, कुल समगुणनखंड कितने हैं। इवन FACTOR मतलब है कुल इवन मतलब सम संख्या जो सम हो, FACTOR मतलब जो काटे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि सम गुणनखंड कितने हैं या समभाजक कितने हैं। अगर समभाजकों की संख्या देखें तो इन्हीं में से आपको ढूंढना है कौन सा नंबर हंड्रेड को डिवाइड कर रहा था और वो दो से भी कट रहा था, मतलब सम है। याद रखिएगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है, बेसिक है ये, ठीक है, जुगाड़ अभी देखेंगे। तो यहाँ पर सौ जो था ना वो दो से डिवाइड है, दो सम संख्या एक हो गया ये, चार, दस, बीस, पचास और सौ। आप गिनेंगे तो टोटल आएगा कितना, छह। Total number of even factor कितने आ जाएंगे, सिक्स। अब जरा देखते हैं कि total number of odd factor कितने हैं। Total number of ODD factor अर्थात ऑड FACTOR. अगर हम ऑड FACTOR देखते हैं अर्थात कुल विषम गुणनखंडों की संख्या देखते हैं, ऐसे नंबर जो सौ को डिवाइड करें बट दो से डिवाइड ना हो, तो हम उनको कहेंगे total number of odd factor. ठीक है, ठीक। चलो अब जरा देख लो, जब टोटल नंबर ऑफ FACTOR थे नाइन, इवन FACTOR कितने आए सिक्स, तो नौ में से अगर छह सम गुणनखंड है तो बचे कितने, तीन। तीन हो जाएगा ऑड FACTOR। और ऐसे भी गिन सकते हो, सौ को डिवाइड करने वाले इन सभी नंबर में एक, पांच और पच्चीस ये ऑड FACTOR आते थे। ठीक है, सारी बातें क्लियर, बहुत बढ़िया। तो टोटल FACTOR ऑफ सीख लिया आपने, कुल सम गुणनखंड सीख लिया, कुल विषम गुणनखंड सीख लिया इस बेसिक तरीके से। और अगर यहीं पर आपसे पूछा जाता कि गुणनखंडों का योग बताइए, देखिए चार टाइप बाकी थे ना प्राइम फैक्टर्स के बाद में, इसलिए ये वाला सीखना बहुत जरूरी है। गुणनखंडों का जो योग है वो कैसे निकालोगे, तो बेसिक मेथड ये कहता है कि जब गुणनखंडों का योग पूछा जाए तो पहले दी गई संख्या के ऐसे फैक्टराइजेशन कर लो, ठीक है, कि टोटल कितने FACTOR है और जितने FACTOR है उसको जोड़ लेंगे तो कुल गुणनखंडों का योग हो जाएगा। जैसे सौ और पचास एक सौ पचास, पच्चीस एक सौ पचहत्तर, बीस एक सौ पंचानबे, दस दो सौ पाँच, पाँच दो सौ दस, चार दो सौ चौदह, दो दो सौ सोलह और एक मिलकर के कितना दो सौ सत्रह जोड़ लिया ना। हंड्रेड के फैक्टर्स का जो सम है, sum of factor of one hundred is two hundred sixteen. और ये सारा मेथड जितना है, सारा आंसर जितना निकाला ना आपने, ये सब आंसर कहलाएगा, ये बेसिक मेथड से निकाला गया आंसर है। अब मैं बताने जा रहा हूं इन्हीं चीजों का आंसर जब आप जुगाड़ से निकालोगे तो कैसे आएगा। भाई साहब अभी हम लोग हैं टाइप सेकंड पर, याद रखिएगा टाइप सेकंड का नाम है total number of all factor, total number of factor. जब आपने देखा कि टोटल FACTOR नाइन है तो हमें केवल अभी इतने का आंसर जल्दी से जल्दी निकालने के लिए जरूरी है कि ट्रिक सीख ले, और उसके बाद में हम ये टाइप थ्री, टाइप फोर, टाइप फाइव के रूप में पढ़ेंगे। ठीक है, चलो अब ये जो नौ आया आपका आंसर, ये सौ के FACTOR हैं जो सौ को डिवाइड करेंगे। अभी मैं एग्जांपल के लिए आपसे पूछूं कि यहाँ पर नंबर मैं कर दूं इक्कीस सौ, नंबर कर दूं बारह सौ, सोलह सौ, तो जब इस तरह FACTOR करोगे ना और नंबर भी बड़ा होगा तब आपको थोड़ी सी तकलीफ आएगी यहाँ पर काउंट करने में। ठीक है, तो इसके लिए जो जुगाड़ है वो बना कैसे, ध्यान से देखना, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है, सारी चीजें समझ में आएंगी। ठीक है, और समझ में भी आएंगी, आप दूसरे को समझा भी सकते हो, ठीक है। तो ऐसे पढ़िए कि आप किसी और को पढ़ा भी सको। नोट्स बनाते रहिएगा जितना भी मैं आपको सिखाता चल रहा हूँ, ठीक है भाई। देखिए हंड्रेड का मैंने FACTOR पूछा तो लास्ट क्लास में मैंने आपको एक जालीदार मेथड बताया था कि आप ऐसे किसी भी नंबर का जिसका FACTOR निकालना हो ना, तो उस उस FACTOR का ऐसे इस रूप से प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेंगे। जैसे भाई दो से ये नंबर डिवाइड है, प्राइम नंबर से ही काटना है, फिफ्टी टाइम्स कटेगा, ठीक भाई। यहाँ पर दो से फिर से डिवाइड कर सकते हो, ट्वेंटी फाइव टाइम्स डिवाइड है। अगर आप पाँच से काटोगे इसको तो पांच बार में खत्म, और पांच से काट दें फिर से तो एक बार में खत्म। ये प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया वन हंड्रेड का। एक दूसरा मेथड भी था कि आप सौ को ब्रेक करिए दस गुने दस करके, दो गुने पाँच, दो गुने पाँच, याद आया? सीरियसली पढ़ोगे सब कुछ समझ में आएगा। और अगर आप दो चार मिनट में चाहते हो पूरा हल निकल जाए, निकले यहाँ से, तो आप वीडियो को फॉरवर्ड भी कर, करके देख सकते हो, ठीक है, स्पीड मेंटेन करके देख सकते हो, और आप करते भी होंगे। तो हंड्रेड के ये जो प्राइम फैक्टराइजेशन है ना, इसको हमने लिख देना है इस प्रकार से कि वन हंड्रेड बराबर दो है तो दो की पावर कितनी बाबू? दो। पांच कितनी बार है? दो बार है, ठीक। तो सौ बराबर हंड्रेड की power two, sorry two two power two into five two power two. अब आप समझिएगा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट कि हम इनसे ये जो चार आंसर लाए थे ना, हम उन्हीं चारों आंसर, उन्हीं चारों सवालों का आंसर मैं आपको बताने जा रहा हूं केवल इससे, ठीक है। सिर्फ इतने से अगर कर लेते हो इतना तो ओरली भी आंसर कर सकते हो। ओरली करने के लिए पहले बेसिक समझिए। देखो इतना लिखने के बाद में मैं आपको सिखाना चाह रहा था कि आप बाबू केवल एक काम करो, ये जो दो की पावर दो, पांच की पावर दो है ना, तो आप केवल ये करो कि दो की पावर दो, यहाँ पर जितने भी प्राइम FACTOR होंगे उसकी पावर शुरू करो जीरो से, ठीक है। ये सोल्यूशन का तरीका है, बेसिक मेथड है। फिर से सुनो, फिर से मैं इसका पहले बेसिक बता रहा हूँ, फिर जुगाड़ बता रहा हूँ। दो की पावर को हम शुरू करेंगे जीरो से, plus two two power one plus two two power two. आप में से कुछ लोग पढ़े होंगे तो उनको लग रहा है अरे सर जी ये तो योगफल बता रहे हैं। योगफल नहीं बता रहा हूँ, अभी थोड़ा सा ध्यान से सुनो। ये नंबर हो गया इंटू, मैंने कहा पांच की पावर दो थी ना, इसकी भी पावर जीरो से शुरू करो, five two power zero plus five two power one plus five two power two. यहाँ जितने भी नंबर होंगे, अगर ये तीन होती पावर तो पावर जीरो से स्टार्ट करते हम पावर तीन तक जाते। बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत अच्छे। अब यहाँ पर हर एक संख्या जिसकी पावर दो जीरो हो तो उसको उसकी वैल्यू कितनी मानते हैं आप? वन। किसी भी नंबर की पावर जीरो होने पर वो वन हो जाता है। टू टू पावर वन है तो टू है, two two power two means four, एक प्लस दो प्लस चार। इधर आओ, पांच की पावर जीरो मतलब एक, पांच की पावर एक मतलब पांच, और ये हो गया पच्चीस। मैं ये नहीं कह रहा कि इसको आप जोड़िए और गुणा करिए, क्योंकि अगर आपने इसको जोड़ा और मल्टीप्लाई किया। तो जोड़ने के बाद जब मल्टीप्लाई करोगे तब आपका आंसर आएगा सम ऑफ़ ऑल FACTOR, अर्थात गुणनखंडों का कुल योग। हमें वो नहीं निकालना, फ़िलहाल देख सकते हो आप। 25 5 30 और एक हो गया 31, इधर जोड़ा चार दो छह और एक सात, तो सेवन वन जा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। ये देखो 217, और ये किसका आंसर आया था बाबू? गुणनखंडों के कुल योग का। यहाँ पर 100 के टोटल नंबर ऑफ़ FACTOR का जो जुगाड़ बनता है, गुणनखंडों का योग जो निकाला जाता है किसी भी नंबर का, वो अगर आप इस तरह से कर लोगे तो बहुत जल्दी आ जाएगा आंसर, आपको फैक्टर्स निकालने की झंझट नहीं पड़ेगी। ये हो गया पहला। दूसरा देखिए, दूसरा तरीका ये कहता है बाबूजी कि आप देखो, जैसे मैंने कहा कि a प्लस बी है और a प्लस बी ये जो है इनका गुणा करिए जरा x plus y plus z में, तो आप कैसे करते हो? आपको पता है कि आप एक वेरिएबल उठाते हो यहाँ से ऐसा, ठीक, एक चर राशि उठाओगे दूसरे से करोगे, a का गुणा पहले x से करोगे, लिखोगे a इंटू एक्स, फिर a का y से करोगे a इंटू वाई, फिर a का z से करोगे a इंटू जेड, है ना, उसके बाद प्लस साइन लगेगा, फिर बारी किसकी आएगी? B की, b इंटू एक्स, ऐसा करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे ऐसा? तो ये जो आप कर रहे हो बस वही वाला काम थोड़ा सा यहाँ करके देखो, आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी। यहाँ पर देखो मेरे बाबू, ये जो वन है इस वन का मल्टीप्लाई करिए जरा इस वाले वन से, तो अगर आपने इस वन का गुणा वन से किया आपके पास में नंबर आएगा एक, वन का किया फाइव से नंबर आया फाइव, वन का किया पच्चीस से गुणा तो आया पच्चीस। बोलो कोई दिक्कत किसी को? अब आपको यहाँ पर एक बात समझ में आएगी कि जब आपने किसी नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन किया तो प्राइम FACTOR में केवल दो एकमात्र ऐसी संख्या होती है जो सम होती है। अगर हम दो को छोड़ दें तो जितना भी नंबर आता ना वो विषम आता, और किसी भी विषम संख्या का गुणा अगर आप विषम संख्याओं में करोगे तो हमेशा आंसर आपको मिलेगा विषम FACTOR, विषम मिलेगा। और आपको मैंने कहा कि अगर आपको 100 के विषम गुणनखंडों की कुल संख्या निकालनी हो तो या तो इस तरीके से निकालिए, या फिर मेरा कहना मानिए आप प्राइम फैक्टराइजेशन करो। वन का गुणा कितने नंबर बने? तीन, तीनों बस ये तीनों नंबर वही नंबर दिख वही नंबर होंगे जो आप बेसिक तरीके से निकाल रहे थे और ऑड FACTOR के रूप में पता कर रहे थे। दूसरी बात, ये हो गया तीन विषम संख्या। अगर आपको चाहिए सम गुणनखंडों की संख्या तो आपको ये बात पता है कि अगर आप किसी भी सम संख्या का गुणा चाहे आप सम में करो चाहे आप विषम में करो, अगर इवन नंबर का मल्टीप्लाई करो तो आपको मिलेगा इवन नंबर ही, ठीक है। दो का गुणा आप चाहे जिसमें करोगे मिलेगा इवन नंबर, ठीक है, दो से डिवाइड होने वाला। तो ये जो दो है, ये जो चार है, जब इसकी बारी आएगी ना गुणा करने के लिए, तब आपको जो नंबर मिलेगा वो इवन होगा। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आइए, टू वन जा कितना होता है, आप कहेंगे टू, टू फाइव जा टेन, टू ट्वेंटी फाइव ज़ा फिफ्टी, बोलो ये कैसे नंबर है? इवन अभी चार बाकी, चार से भी कर लो, चार एकम चार, चार गुने पाँच बीस और चार का गुणा पच्चीस से करोगे सौ। मेरे दोस्त मैंने आपको बताने की कोशिश करी है कि ये जो छह नंबर है, ये वाले छह नंबर जो हैं, ये छह वो वाले नंबर हैं जो अभी आप निकाल रहे थे इवन FACTOR, वो भी हंड्रेड के। हंड्रेड के कुल समगुणनखंडों की संख्या छह है और यहाँ पर आपने क्या देखा, सौ के समगुणनखंडों की संख्या छह है। विषम गुणनखंडों की संख्या कितनी है? तीन। और जब आपसे टोटल कहा जाए तो ये वो टोटल नंबर ऑफ FACTOR थे। मेरी बात समझ में आई हो तो प्लीज कमेंट करिएगा, ठीक है। अब सारा बेसिक समझा दिया है, सारे बेसिक के बाद में आपको और क्या चीजें पढ़ने की जरूरत थी उस पर आ जाइए, क्योंकि हम लोग हैं total number of all factor के रूप में, ठीक है। बस पाँच मिनट क्लास और चलेगी, उसके बाद में आप सबके लिए इसकी तीसरी क्लास में सारी चीजें आप डिसाइड कर लोगे। देखिए मेरी बात समझिए, यहाँ पर आपको एक कॉन्सेप्ट और मैं समझा दूँ, सारी चीजें हैं, नोट्स बनाते रहोगे तो सब कुछ मिलता रहेगा एक साथ। मैंने कहा कि किसी दो वेरिएबल का गुणा अगर आप तीन वेरिएबल में करोगे तो जरा बताना मुझे कितने नंबर मिलेंगे तुम्हें। ए का करोगे तीन बार तीन नंबर होंगे, बी का करोगे तीन बार तीन नंबर, तीन तीन छह नंबर मिलेंगे। जैसे हमने कहा कि यहाँ तीन नंबर है, यहाँ तीन नंबर है, तीन संख्याओं का गुणा तीन संख्याओं में करोगे तो कितने नंबर मिले? नौ नंबर मिले। यही तो कंसेप्ट है। यहां पर तीन नंबर तीन नंबर ये तब बने हैं जब आपने इसकी पावर की शुरुआत करी है जीरो से और यहां तक गए हो। अगर जीरो से ना करते, पावर एक दो रखते तब तो दो ही नंबर आते, जितनी पावर है उतने नंबर। समझ में आ रहा? पावर जीरो से शुरुआत करने के रीजन से यहाँ पर तीन तीन नंबर्स आते हैं। दैट्स वाई जब भी कभी आपको निकालना हो कुल गुणनखंडों की संख्या, इन सारे प्रोसेस से बचिए। आप सिर्फ एक काम करिए, सिर्फ एक काम, that is that is that is that is देखो हंड्रेड है, दो की पावर दो, पांच की पावर दो हो गया। और आपको क्या करना था जब आपसे पूछा जाए total number of all factor निकालिए, total number of all, total number of factor या नंबर ऑफ ऑल FACTOR, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ FACTOR निकालना, गुणनखंडों की कुल संख्या। तो जितनी भी पावर यहां पर दिख रही है उन सभी पावर में वन ऐड कर दीजिए, देन मल्टीप्लाई कर दीजिए। वन इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि हमें जब जीरो बढ़ा करके नंबर मिलना आ, मिलेगा, जीरो बढ़ा करके जब काउंट करेंगे ना, पावर जीरो रख के, तो एक एक्स्ट्रा नंबर मिलेगा। दो है, जीरो निकाल के तीन नंबर मिलेंगे, तो दो और एक तीन, दो है तो तीन नंबर मिलेंगे। इसलिए जितने भी यहाँ पर पावर आपको दिखे, जितनी भी पावर दिखे उस पावर में एक ऐड करो। ये पावर दो है तो दो में एक गुण ऐड होगा, यहाँ भी दो है एक ऐड होगा, एंड then multiply, multiply कर लो, थ्री थ्री जा नाइन, ये हो गया आपका आंसर सौ के गुणनखंडों की कुल संख्या। बात समझ में आई कैसे निकालते हैं? पावर में केवल वन ऐड कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। नहीं समझ में आया है तो एक सवाल और लीजिए और बताइए मेरे को। देखिए भाई, सवाल ये है कि बारह सौ के बारह सौ के गुणनखंडों का योग, गुणनखंडों की कुल संख्या बताइए। कोई भी नंबर ऐसा मिले आपको, total number of all factor of 1200, गुणनखंडों की कुल संख्या बताइए। 1200 के गुणनखंडों की अगर कुल संख्या बतलानी है देन आप क्या करेंगे? देखो मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनिए, समझिए। 1200 के आपको कर देने हैं फैक्टराइजेशन। कैसे करोगे? तीन मेथड बताए थे मैंने, आप पिछली वाली क्लास जाकर के प्लीज देखिएगा, कल वाली क्लास, ठीक है, प्लीज देखिएगा जरूर। यहां पर मैंने बताया था कि ऐसे भी कर सकते हो, बारह गुने दस गुने दस, बारह गुने दस एक सौ बीस गुने दस बारह सौ हो जाएगा। इस बारह को हम तोड़ सकते हैं, दो दूना चार तिया बारह, इस दस को लिख सकते हो दो गुने पाँच, इस दस को लिख सकते हो दो गुने पाँच। टोटल नंबर ऑफ ये हो गए प्राइम FACTOR. और अब अगर आपने जोड़ा 1200 के फैक्टर्स निकालने शुरू किए तो यहाँ देखो दो कितनी बार है, एक दो तीन चार, दो की पावर चार हो गई। तीन कितनी बार है यहाँ पर, सिर्फ वन टाइम। फाइव कितनी टाइम से, एक और दो, दो बार। अब आप मुझे एक बात बताओ, इतना होने के बाद अगर आपको total number of prime factor बताना है तो सिर्फ एक काम करेंगे ना, हल के लिए, सोल्यूशन के लिए मैंने आपको बताया टोटल FACTOR के लिए सिर्फ एक काम कि जितनी भी पावर लिखी है उन पावर में एक ऐड कर दो, गुणा कर दो। पावर यहाँ पर चार है तो चार में एक जुड़ेगा, पावर यहाँ एक है तो वन में वन ऐड होगा, पावर दो है तो दो में एक ऐड करेंगे और फिर मल्टीप्लाई, चार और एक पाँच, एक और एक दो, दो और एक तीन, पाँच दूना दस गुने तीन, तीस, थर्टी फैक्टर्स होंगे टोटल किसके, बारह सौ के। बात समझ में आई? अब थर्टी फैक्टर्स अगर आप बेसिक तरीके से निकाल रहे होते तो टाइम लगेगा। मैंने आज के सेशन में आपको समझाने की कोशिश करी है कि प्राइम फैक्टराइजेशन के बाद अगर हमारा टॉपिक होता है गुणनखंडों की कुल संख्या, तो पहले मैंने पूरे बेसिक मेथड से आपको बताया चारों सवालों के आंसर, कुल गुणनखंड, सम गुणनखंड, विषम गुणनखंड, गुणनखंडों का योग। इसके बाद में हम लोगों ने उन्हीं चारों सवालों का आंसर एक नए तरीके से सीखने की कोशिश करी और उसके बाद मैंने आपको बताया कि गुणनखंडों की कुल संख्या के लिए आपको क्या करना है। ठीक है, I hope आज के सेशन में आपने सारी चीजें समझने की कोशिश करी और सारी चीजें आप सबकी समझ में आई भी। ठीक, EXAM COACH आप सबके लिए समर्पित है पूरी तरह से टीचिंग सेगमेंट को लेकर के, TET, CTET, super TET, शिक्षक भर्ती से रिलेटेड सभी वैकेंसी के लिए। आप यहाँ पर जितने भी क्लासेस चल रही हैं आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, अपना कंप्लीट सिलेबस कर सकते हैं। आपको डेली आना होगा और आप मेरी वाली जो मैथ्स की क्लास है इसकी टाइमिंग है रात्रि के नौ बजे, ठीक रात्रि के नौ बजे। अगर आपकी मैथ्स वीक है, वीक नहीं रह जाएगी, काफ़ी अच्छी हो जाएगी। आप ट्रस्ट बना के रखिए मेरे साथ और बस वही चीज़ पढ़ते रहिए जो सिस्टमेटिक मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ। अगर आपके बाकी सब्जेक्ट भी वीक हैं और वीक होंगे क्योंकि आप तैयारी कर रहे हो जिस सेगमेंट की, उसमें काफ़ी सारे सब्जेक्ट हैं, सारे आ, सभी सब्जेक्ट की सिस्टमेटिक क्लास शुरुआत हो चुकी है। अगर आपको वीडियोस की लिंक नहीं आती तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएंगे ताकि क्लासेस की नोटिफिकेशन आए। और अगर आप चाहते हो क्लास की नोटिफिकेशन अपने आप आपके पास पहुंच जाए तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर लिंक हम लोग पोस्ट कर देते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम चैनल का नाम है EXAM COACH, सर्च करके भी जा सकते हो। यहाँ पर जो लोगो दिख रहा है आप इसी लोगो को वहाँ पर भी वो लोगो लगा होगा, ठीक है, तो आप टेलीग्राम चैनल पर उससे भी जा सकते हो, अदरवाइज लिंक डिस्क्रिप्शन में है उससे भी जा सकते हो।
प्ले लिस्ट एक बार जरूर चेक करिएगा और प्ले लिस्ट में जितने सब्जेक्ट हैं सब में वीडियोज डाल दी जाती हैं सिस्टमेटिक, उसको जरूर देखने की कोशिश करिएगा। आज का सेशन इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।